वैसे साथियों इस बार राष्टिय बाल पुरस्कारों में जो विविदिता है वो बहुत अच्छी बात है आर्चरी से अब हम आड की दुनिया में चलेंगे मनिपूर की बेटी है हमारी कुमारी नविश किशम बहतर पेटिंग्स बनाने के लिए उसको आज पुरस्कार मिला है बताइए बेटा बनीश हम आप से सुनना चाहते हैं आप बहुत अच्छी पेंटिंग्स करती हैं रंगों में तो वैसे ही बहुत उर्जा होती है और वैसे तो नौर्थ इस अपने आप में बड़ा कलरफूल है उन रंगों को सजा दिया जाए तो यह जीवन भर देने ज हो जाता है मुझे बताए गया है कि आप ज्यादा तर एनवार्मेंट पर परियाबरन पर ग्रीनरी पर पेंटिंग बनाती है और यही विशे आपको इतना क्यों आपकर सित करता है करेंगा पुर्ण तर इनवार्में हम पर पर्ला कान přाम जे विशे इंडर्मेंट अपस को प्रा обычноですかil के आपको a so a lot of pollution is there so I want to change it by planting more trees and save our environment our plants and animals are our rare spaces I want to save them so in order to spread these messages to the people as an artist I drew this painting best on this team no sir I'm my father is a businessman and my mom is a homemaker I'm the only artist yeah yeah no sir they supported me a lot they supported me a lot yeah sir I love to sing I love singing and I love to do gardening also yeah yeah I'm going to go there in a mobile home and it's a lot of people there and it's important that I think uh that's why I'll have nobody else I got yes yeah I am I'm doing it was very I'm a brick from this country you always find which I sold in Indonesia I'm a man I am a very high-minded संस्कार है अच्छा आप गाती हो आपने बताया कुछ सुनाओंगे मुझे yes sir uh i would like um i'm not a professional singer but i would love to uh so uh this is uh our folk song called in a uh चिंद शाद पी इंगे ले चीना दना केंखी बाहो कलगी हो कलगी कलगी दे मालंग बईसु कैदो दे लई रांगा लई खोग लोई बगी हो केंखी बगनी हो केंखी बगनी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया थेक्यों सेर्व मैं तुम्हारे माता पिता को भषाई देता हूँ और मैं मानता हूँ कि तुमने संगीत में भी जुरूर कुछ करना चाहिए तुम्हारे हवाज में बहुत दम है मैं कोई सास्तर का जानकार नहीं हूँ लेकिन अच्छा लगा सुन करके बहुत अच्छा लगा तो तुमने इन सब जगह पे मेहनत करनी चाहिए मेरी तुमने को बहुत बहुत आशिरवाद है सातियों हमारे देश के बच्चे इतने टैलेंट के साथ जिन्दगी को जी रहे हैं उनकी जितनी प्रसंसा की जाए कम है अब देखिए एक तरफ बहतरीन प्रेंटिंग बनाने वाली बिटिया है तो करनाटर का के राकेश क्रश्णभी है राकेश को खेती से जुड़े इनोवेशन के लिए राष्टे पुरुसकार मिला है राकेश आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और मैं जुरूर आपसे बात करना चाहूँगा राकेश आपका प्रुफाइल जब मैं देख रहा था तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा आप इतनी कम उमर में ही इनोवेशन कर रहे हैं और वो भी आप हमारे किसानों के लिए सोच रहे हैं आप साइन्स के स्टूडन्ट है तो रिसर्च इनोवेशन तो स्वाभावी की है लेकिन किसानों के लिए इनोवेशन करना है यह कोई बहुत मामुली बात नहीं है जी तो मैं जरूर सुनना चाहूंगा कि यह मन कैसे लग गया आपका यह काम के लिए कैसे मन लग गया तो फर्स्ट अफॉल नमस्कार शुवमाद ज्यान आपके लिए और सर मैं बोलना चाहता हूँ कि हाँ साइन्स और इनोवेशन में तो इंटेस रहा ही था लेकिन सर मेरे पापा एक किसान है और मैं एक फार्मिंग फैमिली से हूँ यह मेरे पिता जी है और मेरे माता जी है तो सर मैं देखता था कि जो एक फार्मिंग एग्जिस्टिंग प्राक्टिस में बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे तो कुछ तो करना था और मेरे मन था कि मैं जो किसान है अमारे राष्ट्री और अनदात हैं उनको कुछ कॉंट्रिब्यूट करो जो मेरे टेक्नोलोजी का इनोवेशन है इसलिए मैंने उनको कॉंट्रिब्यूट करने के लिए मैंने एक मेशिन बनाया है सर तो already जो existing practice है उनसे 50% से भी ज्यादा profitable मेरे मेशीन है सर अचार तो कभी प्रयोग किया क्या खेट में प्रयोग किया पुताजी के साथ जा के हाँ सर प्रयोग किया है तो एक बोलना चाहता हूँ कि सर मेरे मेशीन 10 to 15% से भी ज्यादा time consumed टेकन और जो मैंने यह प्रैक्ट प्रैक्टिकली जो टेस्ट किया है उससे पता चला है कि मेरे मेशीन सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल और सबसे ज्यादा germination rate देता है सर सो क्या है कि आज जो skilled labor चाहिए farming के लिए यानि किसान को जो labor चाहिए उसका charge तो skyrocket हुआ है जो ज्यादा हुआ है और हमें skill labor नहीं मिलते हैं सर तो इसलिए मैंने multipurpose machine किया है ताकि एक ही किसान सब काम एक ही साथ कर सकता है और बहुत ज्यादा पाइसा और time कतम इजीली कर सके अच्छा जब अपने बनाया अख़बारों में छपा लोगों को पता चला तो यह जो होते हैं बिजनेश कंपनिया वोदे मैं पूचा मेरे से और मैं फेस्टिवल आफ इनोवेशन राष्टपति बॉन का एक पाटिस्पेंट था और वहां पी उन्हों ने आकर पूचा था सर लेकिन मेरी प्रोटोटाइप जो है वो कंप्लीट्ली डेवलप नहीं हुआ सर अभी भी मैं काम करना चाहता हूं और और भी अच्छा तरीकिसे मैं बनाना चाहता हूं सर अच्छा तो आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौबजे सिर्फ टीवी-9 भारत वर्श पर